ठाकुर की प्राप्ति कैसे होगी यह कभी हम नहीं सोचते हैं ठाकुर से कैसे प्राप्ति होगी यह हमारा भी सेरेता है कि महाराज ठाकुर से कुछ कैसे मिलेगा ठाकुर जी कुछ दे तो कोई बात नहीं तो महाराज ठाकुर जी देखते भी नहीं कभी सोचा है आपने ठाकुर जी कितना कुछ करते हैं हमारे लिए कभी आपने नहीं सोचा होगा मैं आज आपको बता देता हूँ हम लोग कृतग में हो गए हैं मतलवी हो गए हैं है हमनों अगर मन्दिर में सोरिपे का चंदाभी देंगे तो दसलोग होता है साहब हमारे साहब ने या सोरिपे का परची कटा है था इस मंदिर में ये चुछ के आप के लिए अब के बीज जोड़ stink बेश चोड़के आते हैं आप एक किलो भीज को बोके आते हैं वो हजार किलो कर देता है उसका अभी सोचा है इस वारे भी जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो फिर नहीं वो कहां चबा जाता है कोई बेग्यानिक यह सिद्ध नहीं कर सकता कि बच्चा बड़ा होगा तब बीर कुछ ऐसा हो सकता है कोई इस तरी बाज हो जिनके हैं बच्चा नहीं हो तो नहीं किसी को अपना इस्तन पांड नहीं करा सकता कि बेग्यानिक उस चीज़ को लेकि नहीं आ सकता क्योंकि जरुवत देखे ठाकुर जी उस चीज़ को भेजते हैं जहां लगता है उनका भुझा तो अपने आप यह बहुत साधरन सी बात और समझने की बात है कि इस जीवन में हम सब जानते हैं देह पत्यकलत्रादी स्वात्मसर्णेसु सचसपी तेशाम प्रवत्यों निधनम परस्वन अपी अपस्यत्य यह शरीर पांच भौतिक तत्यों से बना है इसको मिटिना है कौन नहीं जानता सब जानते हैं पर क्या करें समसान गए और लोट के आए एक बाल्टी कहा जोना देवी जी पानी लगाओ बाल्टी में जैसे एक बाल्टी पानी से नाया अब अब सब बूल जाते हैं हम जानते हैं कल हमसे एक छोटा सा बच्चा गुजर गया इसकी उमर हमसे कम थी कल कोई बड़ा गुजर गया कि जीवन कब तक रहेगा कोई जीवन सत्य नहीं है सत्य तो मृत्य हुए आप कब तक जीएंगे आपका ये सरीर कब तक रहेगा कोई नहीं बता सकता अब एक बार मरेंगे ये हर कोई बता सकता है